दोस्तो यह तो तमान सारे application और software मौजूद है market में लेकिन आज हम उन्हें से बात करने वाले हैं गोर्ष्ट software के बारे में तो इस वीडियो का आगे देखते रहें हम आप से बात करेंगे गोर्ष्ट software क्या होता है और इसका use हम कैसे और क्यों करते हैं दोस्तों अगर हम बात करें विंडोस के तो जिसका मतलब होता है कि हमारे PC लेप्टॉप में जो भी विंडोस पड़ी है वो करेफ्ट हो चुकी है तो ऐसे में मार्केट जाता है और एक नई विंडो ड्राइव लिकाते हैं अपने पीसी में इंस्टॉल करने के लिए उसके ब इसी काम को पांच से दस मिट के अंदर करने के लिए हम यूस मिलाते हैं 1995 में नौटन्स के तब से बनाएगया गोस्तॉल का गोस्तॉट्वेर का तया के हमारे हैटिक का पूरा बैकप ले लेता है हमारे लैपटाप पीसी का पूरा बैकप लेता है जिसकी मथा अगर हमारा सकूल या कालوجिजस के जो कंप्षवर लाइफ होते हैं इसमें एक ही तरीके के अप्रिकेशन और सॉफ्वेयर कई सारी अलगले कंप्देस में पढ़े होते हैं तो एक इस वे साफ危 assumes हो जाएगा उस अलगल सॉफ्वेयर मिर् dzieci Cris तो हमारा पूरा पूरा डाटा गोच्छ सब्वेर पे बैक अप होता है और हम 5-10 मिट के अंदर पूरे डाटा को वापस से पा सकते हैं तो बिसिकली यही यूज़ होता है गोस्ट वाफ्वेयर का और इसलिए 1995 में नॉटरंस कंपनी द्वारा गोस्ट वाफ्वेयर को बनाए गया था हाला कि इसे सबसे पहले बानेरी से अपने लेफटाप या अपने कंप्टर की हार डिस का पूरी तरह के से क्लोन त्यार कर सकते हैं और इसे कॉपी कर सकते हैं किसी और या लेफटाप अला कि यह एक पेड़ सॉफ्वेयर है लेकिन हम गूगल पर जाकर इसका 30 दिन का ट्रायल वर्जर्ण डाउनलोड कर सकत हैं तो आई होब आपको यह वीडियो अच्छी लगिए इस वीडियो से विजाने के मिला हो अगरी वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक करो जैने पनाए सब्सक्राइब बेट अप्राइब करो हम मिलेंगा है फसे एक और ने टाप्डिश के ताथ तब तक लिए